मैकेनिक भाइयों, यह है TVS Raider 125 BS6 E20 वाली गाड़ी का फुल इंजन का भी काम हो रहा है। यह जो पार्ट है यह है part 4। अभी जो है आउटडोर शूट चल रहा था, बट बारिश के कारण मुझे अंदर शिफ्ट होना पड़ा। अभी आप जो बैकग्राउंड में ये पार्ट्स देख रहे होंगे इसे आप इग्नोर करें, वैसे ये भी गैराज का एक हिस्सा है। अभी जो हम इसके अंदर फिटमेंट का प्रोसीजर शुरू करेंगे वो है इसके मैग्नेट साइड। जी हाँ, यहाँ पे आपको ना इसके अंदर वन वे देखने को मिलेगा, ना ही सेल्फ स्टार्टर मोटर देखने को मिलेगा, ना ही मोटर का पिनियन देखने को मिलेगा, कुछ नहीं। silent start होती है क्योंकि यह गाड़ी के अंदर ना किक है ना सेल्फ है, कुछ नहीं है, साइलेंटली स्टार्ट होती है। अब आपसे रिक्वेस्ट ये रहेगा कि अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है, पार्ट 2 नहीं देखा है, पार्ट 3 नहीं देखा है, तो आप स्टेप बाय स्टेप देखें, शुरू से देखें, ताकि आपको क्लियरली समझ में आ सके कि मैं कहना क्या चाहता हूँ, क्या सिखाना चाहता हूँ आपको। एक साथ अगर आप सारे पार्ट्स देखेंगे तो आपको क्लियरली समझ में आएगा। तो अभी हम लोग कहाँ हैं, चलिए मैं आपको सबसे पहले पीडीएफ के थ्रू समझाता हूँ। अभी जो हम लोग का एंड हुआ ना, वो एंड हुआ पार्ट 3, जिसमें हम लोग इसके ब्लॉक को फिट किए और साथ ही साथ इसके नीचे हम लोग यहाँ पे इसके हेड को फिट किए हैं पार्ट 3 के अंदर। part 4 में हम लोग जो सीख रहे हैं वो सीख रहे हैं tvs मोटर कंपनी की सेल्फ के सिस्टम के बारे में। देखें, tvs का ये ऑफिशियल पीडीएफ है, tvs Raider लिखा हुआ है, या इसका जो है इस गाड़ी का फिटमेंट कर रहे हैं। आप गाड़ी को अच्छे से देख रहे हैं, tvs मोटर कंपनी इसका मैन्युफैक्चरर है। पार्ट 1 में हम लोग ने इसके क्रैंक केस के बारे में समझा था कि कैसे कैसे क्रैंक को फिट किया जाए। पार्ट 2 के अंदर हम लोग ने इसके क्लच के बारे में समझा था। क्रैंक केस में सिर्फ क्रैंक का नहीं, उसमें गियर बॉक्स भी अटैच है, आप उस वीडियो को जरूर से जरूर देखें। पार्ट 2 में हम लोग ने क्लच के बारे में समझा, कैसे कैसे क्लच को फिट किया जाता है, क्या पार्ट नंबर है, क्या उसका नाम है, कहाँ से फिट करना है, कहाँ पे नट डालना है, कहाँ पे वॉशर डालना है, सब बताया। यहाँ पे देखें क्लच असेंबली लिखा हुआ है, डिस्क्रिप्शन नीचे है। पार्ट 2 के अंदर क्लच कवर वगैरह लगाया, इसका वाइब्रेशन प्लेट लगाया, tvs का लोगो प्लेट लगाया, ये इसका जो बैलेंसर प्लेट है, ये सारी चीज़ें लगाया। अब जो इसके part 4 के अंदर हम लोग सीखेंगे इसके बारे में। ये क्या है, मैग्नेटो असेंबली। मैग्नेटो असेंबली जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग है। TVS Raider 125 इंजन के अंदर ये काफ़ी अहम रोल निभाता है। वो कैसे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यह tvs Raider का इंजन है। मैग्नेट मैग्नेट के अंदर क्या है कि बैक साइड में एक बड़ा सा मोटा एक प्लेट टाइट किया गया है। ये काफ़ी भारी है, करीबन हाफ के जी, 500 ग्राम इसका वेट होगा सिर्फ इस प्लेट का। पूरे का तो हमको लगता है 5-7 के जी का होगा ये। तो इस प्लेट को यहाँ पे क्यों दिया गया?
क्यों इसलिए दिया गया ताकि बैलेंस इसका जो है ना मेंटेन रहे, बैलेंसर का इसका काम लिया गया है। क्योंकि पिछले वाली गाड़ियों में आपने देखा रहेगा, आप विक्टर, रेडियन, स्टार सिटी, इन सभी गाड़ियों में स्पोर्ट वगैरह में यहाँ पे एक आपको वन वे देखने को मिलता था, टिथ रहता था, वन वे क्लच रहता था, जिससे हमारी गाड़ी जो है स्टार्ट होती थी। बट जब से इसे silent start में कन्वर्ट किया गया तो ये चीज़ यहाँ से हटा के एक बैलेंसर प्लेट ऐड किया गया ताकि गाड़ी के अंदर बैलेंस बना हो और गाड़ी जो है स्टार्टिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो और गाड़ी के अंदर जो है इंजन के अंदर वाइब्रेशन ना हो, इसलिए वाइब्रेशन प्लेट को ऐड किया गया, बैलेंसर प्लेट को ऐड किया गया। तो अभी मैं इसे ऐड कर देता हूँ। इसके बैक साइड में कुछ भी नहीं है, इसी तरह से खाली है, इसलिए इसके लिए मैंने अलग पार्ट शूट किया। ये देखें, इसके टीथ को मैंने फिक्स कर दिया, इसके टाइमिंग को मैं चेक करवा देता हूँ। अब देखिए मैग्नेट के अंदर यहाँ पे आपको टी लिखा हुआ देखने को मिलेगा, यानी पिस्टन इसका टॉप फ्लोर पे है। ये जो निशान है इस निशान से मैच कर देना है, पिस्टन आपका टॉप पे चला गया। ये देख लें, ये है पिस्टन के टॉप पे होने का निशानी, टी लिखा हुआ है। अब ये आप सोच रहे होंगे पहले की जो बी एस फोर की गाड़ी थी उसके अंदर ये सिंगल डॉट सिर्फ होता था और उसी से स्पार्क जनरेट हो जाता था, बट आप यहाँ पे इतने सारे डॉट्स क्यों दिए गए हैं? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। ये इतने सारे डॉट्स जो दिए गए हैं सी के पी के थ्रू ई सी एम को सिग्नल प्रोवाइड किया जाता है, यानी क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर यहाँ पे ऐसे ऊपर ऐसे होल्ड रहता है और इसकी मैग्नेट की गति, इसका रोटेशन, इसका स्पीड, क्रैंक का डायरेक्शन, पिस्टन का पोजीशन, सारा चीज़ ये ई सी एम को भेजता है और उसी हिसाब से ई सी एम जो है टाइम टू टाइम फ्यूल को इंजेक्ट करता है और टाइम टू टाइम स्पार्क करता है। यही सारे टीथ की वजह से देख लें कितना सारा टीथ दिया गया है इसके अंदर। मैग्नेट को फिटिंग करने के बाद ऊपर से एक ये कॉलर बोल्ट ऐड करेंगे, इसके अंदर वॉशर वगैरह नहीं होता है, ये आसानी से इसे टाइट हो जाएगा। आपके पास अगर लॉक टाइट है तो आप इसके अंदर उपयोग कर सकते हैं। कंपनी इसके अंदर ग्लू गोंद का उपयोग करती है जिससे ये जो है नट खुलता नहीं है। जब भी आप इसे ओपन करेंगे जब ये खुलेगा, क्योंकि ये अगर कंपनी फिटमेंट में अगर खुल जाता है तो टाइमिंग आउट हो जाएगा और गाड़ी के अंदर वाल्व बेंड हो जाएंगे। अभी देखिए इसके मैग्नेट के बोल्ट को मैंने फुल्ली टाइट कर दिया। बताते चलें जब भी इसकी इंजन को ओपन करें तो कोई भी स्पेशल टूल का रिक्वायरमेंट आपको नहीं पड़ेगा, जो भी टूल आपके पास है ना उसी से सारा काम हो जाएगा। अभी tvs का इंजन इतना बेहतरीन डिजाइन करना लगा है tvs वाले, जो आपको ऑल टूल से ही सारा काम हो जाएगा। आपको अगर मैग्नेट खोलना है अपाची का टूल का उपयोग कर लीजिए, इसे टाइट करना है तो अपाची का यही मैग्नेट होल्डर यूज कर लीजिए, सत्रह नंबर का गोटी लगाइए, खोलिए, टाइट करिए, सब काम इसी से हो जाएगा। अभी हम लोग कहाँ थे कि इसके silent start system को समझ रहे थे, तो अभी थोड़े से डायरेक्शन को और ऊपर कर देते हैं। अंदर देख लिए आपने कुछ नहीं है, अब बाहर देखिए कि इसके अंदर कितना छोटा सा बदलाव, ये देखें यही वो सिस्टम है जिससे हमारी गाड़ी डायरेक्टली स्टार्ट हो जाती है बिना कुछ किए। अब क्या है ये सिस्टम काम कैसे करता है वो आप समझिए।
ये कंप्लीट आईएसजी है, ये मैग्नेट है। जैसे सेल्फ का स्विच आप उपयोग में लाते हैं तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है और ये सिर्फ 125 सीसी के अंदर की गाड़ियों का ही है कि जो घुमा देता है ऐसा। हेवी सीसी, बल्कि सीसी की गाड़ियों के अंदर अगर ये सिस्टम का उपयोग किया जाएगा तो इंजन नहीं घुमा पाएगी। तो यहाँ पे ये जो है ना आईएसजी जो कंप्लीट काम करता है और जैसे मैग्नेट घूमता है वैसे ये जो पिकअप कॉइल लगा हुआ है सीकेपी सेंसर तुरंत सिग्नल उठाता है इस टीथ का कि क्या टीथ की गति अगर मूवमेंट देखने को मिली तो थोड़ा सा फ्यूल का छिड़काव करता है। अब जैसे ही गाड़ी स्टार्ट हो जाती है तो आईएससीवी वाल्व या यहाँ पे लगा आईओटी सेंसर सिग्नल भेज देता है कि इंजन ठंडा है, इसके अंदर फ्यूल की प्रेशर की छिड़काव को बढ़ा दिया जाए, उस हिसाब से काम करता है। कई सारे बी एस सिक्स के ऐसे वीडियोस मैंने बना रखा है कि कैसे कैसे सारी टेक्नोलॉजीज काम करती है। तो आपने देख लिया इसके अंदर ना किक है ना सेल्फ है, फिर भी गाड़ी स्टार्ट हो रही है। पूरी अगर वीडियो देखनी है तो आप देखें स्टेप बाय स्टेप, आपको समझ में आएगा। चलिए इसको फिट करते हैं। इसके अंदर कंप्लीट लगाने के बाद ये जो गैस्केट है इसे यहाँ पे लगा देते हैं। ये फिट हो गया। अब चलिए इसके अंदर डायरेक्ट ऐड करते हैं। हो गया रेडर 125 का पूरा इंजन रेडी। चलिए सारे बोल्ट को टाइट करते हैं। जब भी बोल्ट टाइट करेंगे अपोजिट बाय अपोजिट टाइट करेंगे। सबसे पहले जो डोवेल बुश का जगह होता है वहाँ पे एक सबसे ऊपर एक सबसे नीचे, ऐसे टाइट करेंगे स्टेप बाय स्टेप, तो लीकेज की कोई भी समस्या नहीं आएगी। तो चलिए मैं सारे बोल्ट को टाइट करता हूँ। अभी मैग्नेट के इस सिस्टम को अटैच कर दिया है। अब थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखें ये सेडमैक का आईएसजी कंट्रोलर है। अब इसके अंदर क्या है कि ये इनपुट और आउटपुट दोनों काम करता है इसी कंप्लीट कनेक्शन से। यहाँ जो है बीच वाला कनेक्शन, इसके अंदर बैटरी से 12 वोल्ट का डीसी सप्लाई मिलता है, जिससे कंप्लीट इसकी वर्किंग यहाँ पे आ जाती है। अब ये काम क्या करता है, आईएसजी के साथ साथ आरआर यूनिट का भी काम करता है, यानी हेडलाइट को भी यही जलाता है और बैटरी को भी यही चार्ज करता है। तो सिस्टम कैसे है, यहाँ पे जो मल्टीपल स्पिन आपको देखने को मिल रहे हैं, यहाँ से आपकी गाड़ी का आउटपुट जो है हेडलाइट जलेगा, यहाँ से आपकी गाड़ी का जो ब्लिंक कोड है यहीं से शेयर करेगा। सेल्फ वाले स्विच को प्रेस करेंगे तो यहीं पे आपकी गाड़ी का सिग्नल आएगा, यहीं से आपके डीएलसी कपलर का कनेक्शन रहेगा। जब भी ओबीडी लगाएंगे तो आईएसजी को लेकर प्रॉब्लम जनरेट जो भी रहेगा वो बताएगा। तो ये यहाँ पे हो गया समझिए लाइट के लिए, सेल्फ के लिए, डीएलसी के लिए, ब्लिंक कोड के लिए, मीटर में एरर जनरेट करने के लिए बहुत सारा कनेक्शन इसके अंदर है। और ये जो हो गया, यहाँ से ऐसे डीसी सप्लाई आता है, माइनस और प्लस है, और ये भी टू वे में काम करता है और ये भी टू वे में काम करता है। यानी इनपुट जब इसको देना रहा तो फिर यहाँ से इनपुट ये दे देता है इसको एसीजी को जनरेट करने के लिए, और जैसे ही गाड़ी स्टार्ट हो जाती है तो यहीं से ये आउटपुट भी ले लेता है बैटरी को चार्ज करने के लिए। और ये जो सिस्टम है इसके अंदर भी सेम वही है, जब तक गाड़ी स्टार्ट नहीं है आपने सेल्फ दबाया तो यहाँ से ये आउटपुट भेजेगा इस आईएसजी को वर्क करने के लिए, और जैसे इसका मैग्नेट रोटेट होना शुरू हो गया, घूमना शुरू हो गया, तो फिर आउटपुट ये जो है लेना शुरू कर देगा और इसके अंदर जो है इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा और ऊपर से चार्जिंग निकालना शुरू कर देगा। तो इसका भी, इसका भी काफ़ी सारा अहम रोल है और इस अहम रोल को फिटमेंट के दौरान समझेंगे कि फिटिंग करने के बाद इंजन काफ़ी समय करंट गायब हो जाता है, मिसिंग करने लगती है गाड़ी, या स्टार्टिंग ट्रबल करने लगती है, या फिर आईएसजी ही काम करना बंद कर जाता है। तो क्या उन सारे प्रॉब्लम का सामना हम कर पाएंगे या नहीं, वो सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगा पार्ट 5 में। यानी फाइनल पार्ट अभी बाकी है, जिसमें इस इंजन को चेसी के अंदर ऐड करेंगे और आपको स्टार्ट करके दिखाएंगे कि अंदर स्टार्टिंग के दौरान कोई ट्रबल तो गाड़ी नहीं करती है, आईएसजी वगैरह में कोई दिक्कत नहीं होता है, कोई साउंड वगैरह प्रॉब्लम तो नहीं होता है, वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट लेकर, यानी पार्ट 5 फाइनल पार्ट लेकर। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।